जीवन का कोई भी एस्पेक्ट क्यों ना हो, टेक्नोलॉजी हमारी बहुत मदद करती है। और अगर बिजनेस की बात करें तो अगर कोई ऑफलाइन से ऑनलाइन आना चाहता है, कोई बायर, कोई सेलर या फिर बतौर कंज्यूमर आप चाहते हैं कि आपका बहुत सीमलेस ऑनलाइन एक्सपीरियंस हो, तो ज़रूर जानिए ONDC के बारे में, यानी open network for digital commerce. DD morning show में आइए मिलकर स्वागत करते हैं धीरज कुमार जी का। नमस्कार, गुड मॉर्निंग।
धन्यवाद।
आप ONDC में गवर्नमेंट अफेयर्स देखते हैं। तो आज क्योंकि मतदान का दिन है और लोकतंत्र का इतना बड़ा पर्व है, तो सबसे पहले यही जानना चाहेंगे कि open network for digital commerce कैसे बिजनेसेस को डेमोक्रेटाइज करता है।
राइट। सो सबसे पहले मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा और सभी देशवासियों को बधाई देना चाहूँगा 2024 के इलेक्शन के लिए।
Thank you.
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ONDC एक तरह का डिजिटल कॉमर्स में लोकतंत्र को स्थापित कर रहा है और विश्व में भारत ने इसकी सबसे पहले पहल की है, जिसमें सभी उद्यमी को, चाहे वो छोटे स्तर पे हो या बड़े स्तर पे हो, सबको समान अवसर मिल रहे हैं और टेक्नोलॉजी का हेल्प लेके वो अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं, स्केल अप कर सकते हैं।
हम्म।
सो, लोकतंत्र की सबसे बड़ी खासियत ये होती है कि एक तो समान अवसर मिले सबको, दूसरा जो अपने ही शर्तों पे सारे व्यवसायी अपने हिसाब से काम कर सकें।
जी। हम्म, हम्म, जी।
तो उसमें ONDC ने विकल्प दिए हैं जहां पर कोई भी MSME है वो अपने शर्तों पे खुद टर्म्स एंड कंडीशन सेट कर सकता है, जहां पर हमारे साथ बहुत सारी एप्लीकेशन जुड़ी हैं, सेलर एप्लीकेशन, बायर एप्लीकेशन। तो कोई भी MSME किसी भी सेलर एप्लीकेशन के साथ अपनी टर्म्स एंड कंडीशन पे अपने ही प्राइस पे वो अपने बिजनेस को ऑन बोर्ड कर सकता है।
जी,
तो आपने यहाँ समान अवसर की बात की, तो यहाँ पर मैं खासतौर से स्पेशली एबल्ड जो लोग हैं उनके बारे में बात करना चाहूँगी। उनको ONDC किस तरीके से अपने साथ जोड़ रहा है, कैसे आगे बढ़ा रहा है?
राइट। सो ONDC network पे आ, कुछ ऐसे व्यवसायी भी हैं जो बहुत ही एक स्पेशल सेक्टर में काम कर रहे हैं। जैसे हमारे साथ एक ऑर्गेनाइजेशन जुड़ी, गिफ्ट टेबल वेंचर, जो बेंगलोर से हैं।
हम्म।
वो क्या करते हैं, जो डिफरेंटली एबल पीपल है उनसे वो प्रोडक्ट procure करते हैं और उस उनके साथ more than three hundred plus differently able लोग जुड़े हुए हैं।
ये कौन से प्रोडक्ट्स?
ये बेसिकली स्टेशनरी प्रोडक्ट हैं, गिफ्ट आइटम्स हैं, जो एक कोई भी आम बायर जो उनके घर में
ओके।
डायरी, पेन वगैरह।
या डायरी, पेन है, या दिवाली में जो गिफ्ट हैं, या फेस्टिवल पे जो हम गिफ्ट लेते हैं जिसमें कागज़ से बने या जूट से बने हुए बहुत सारे प्रोडक्ट होते हैं, कोई भी एक आम नागरिक उसको खरीद सकता है।
मग। हम्म।
तो वो हमने ONDC network पे जैसे ऑनबोर्ड किया है।
और बायर खरीद सकता है। ऐसे ही बहुत सारे सोशल सेक्टर से जुड़े हुए जो वुमेन एंटरप्रेन्योर हैं, जो हैंडीक्राफ्ट आइटम बना रहे हैं, हैंडलूम आइटम्स बना रहे हैं, देश के बहुत सारे कॉर्नर्स में बना रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म
एक बहुत ही यूनिक स्किल है, आर्टिशन स्किल्स होती हैं जो पूरे भारत में ही नहीं पूरे विश्व में ही बहुत यूनिक है। तो वो भी अपने बिजनेस को ONDC नेटवर्क पे ऑनबोर्ड कर रहे हैं और एक बहुत बड़ा मार्केट एक्सेस उनको मिल रहा है, जो बहुत ONDC एक तरह का डिजिटल हाईवे बन चुका है जहां पर कोई भी छोटा उद्यमी अपने बिजनेस को ऑनबोर्ड करता है और इतना बड़ा मार्केट एक्सेस होने के बाद उनको बहुत ऑर्डर मिलते हैं।
हम्म हम्म हम्म। जी।
तो क्योंकि आप तो गवर्नमेंट के साथ लाइजन करते हैं और इस डिजिटल हाईवे पे क्या गवर्नमेंट एंटिटीज़ भी जुड़ती हैं?
या
और फिर जब गवर्नमेंट की बात आती है तो धीरज जी GeM की बात होती है, Government e marketplace, तो उनका बाजार तो GeM था, तो GeM और ONDC में अंतर कैसे समझें?
या so ONDC is a network, जो इस नेटवर्क में कोई भी, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, एंटाइटीज़ हो, वो जुड़ सकती है। बट बाकी जो गवर्नमेंट के अदर जो प्लेटफॉर्म्स हैं वो बी टू जी प्लेटफॉर्म है, जहाँ पर गवर्नमेंट अपना procurement के लिए जहाँ पर सभी सेलर्स को इनवाइट करती है और फिर procurement होता है। बट यहाँ ONDC नेटवर्क पे ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है। तो हम जैसे गवर्नमेंट एंटाइटीज़ के साथ काम कर रहे हैं तो उसमें बहुत सारे स्टेट लेवल और सेंट्रल लेवल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट हैं, हॉर्टिकल्चर के, एग्रीकल्चर के, फिशरीज़ हैं और भी ऐसे डिपार्टमेंट हैं जो अभी तक नॉन डिजिटाइज वे में ऑफलाइन बिजनेस कर रहे हैं।
ओह नाइस।
तो फर्स्ट टाइम वो ऑनलाइन हुए हैं। जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, बेंगलोर में हमारे साथ HOPCOM जो हॉर्टिकल्चर का एक ब्रांड है वो हमारे साथ जुड़ा है, ऑनबोर्ड किए हैं प्रोडक्ट।
ओके। हम्म हम्म।
उस HOPCOM के सौ से भी ज़्यादा स्टोर हैं बेंगलोर में। सिमिलरली बाकी 24 डिस्ट्रिक्ट में भी HOPCOM का प्रेजेंस है। तो HOPCOM क्या करता है, फार्मर से वो प्रोक्योर करते हैं वेजिटेबल एंड फ्रूट, उनके खुद के वेयर हाउस में लाके मॉर्निंग में डिस्ट्रीब्यूट करते हैं हंड्रेड स्टोर्स में, और फिर वो उन हंड्रेड स्टोर से वहाँ के जो लोग हैं वो बाई करते हैं। बट अब हमने इसको डिजिटाइज़ किया है, जिसमें क्योंकि HOPCOM एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट का ब्रांड है तो उनके जो प्राइस हैं, क्वालिटी है, वो वो मेंटेन करते हैं एंड पीपल आल्सो लाइक कि उनके प्रोडक्ट हम खरीदें।
हम्म। हम्म
तो डिजिटाइज मतलब आप कैटलॉग बनाने में मदद करते हैं।
हाँ, तो उनका एक उन्होंने कैटलॉग बनाया, कैटलॉग बनाते ही हमने उसको ऑनबोर्ड किया और अब बेंगलोर उस सिटी में कोई भी वहाँ से बाय कर सकता है ONDC नेटवर्क के थ्रू।
हम्म। अगर स्मॉल सेलर्स की बात करें, मान लीजिए मेरा एक स्मॉल स्केल बिजनेस है और uh, जैसे ये मग है, मैं कस्टमाइज मग्स देती हूँ और जैसे इस पर लिखा है चुनाव का पर्व, मैं कुछ भी आपको अपनी फोटोग्राफ चाहिए, कुछ भी चाहिए, मैं वो उस पर प्रिंट करके दूंगी। तो मुझे ONDC के साथ कैसे जुड़ना होगा और मुझे फ़ायदा क्या होगा?
यस, तो ONDC पे बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। कुछ KYC डॉक्यूमेंट होते हैं, Aadhaar card, PAN card, cancel cheque, FPO तो सर्टिफिकेट। सबसे पहले एक डिजिटल कैटलॉग बनाना होता है, उसमें फ़ोटो डिस्क्रिप्शन वो देनी होती है, जिसमें आपकी सेलर नेटवर्क पार्टनर हेल्प करते हैं या आप खुद भी किसी से भी एक्सटर्नल एक्सपर्टीज से ले सकते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
वहाँ पर एक फॉर्म की तरह वो उनका पेज है, और उस पर आप अपने प्रोडक्ट को ऑनबोर्ड कीजिए और जैसे ही वो कैटलॉग बनने के बाद ऑनबोर्ड हो जाता है, सेलर एनपी से टर्म्स एंड कंडीशन सेट कीजिए और फिर आपको इमीडिएटली सभी बायर एप्लीकेशन पे उस कैटेगरी कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपका प्रोडक्ट विजिबल हो जाता है।
ओके।
ओके, चलिए आशा करते हैं कि ऑफलाइन से ऑनलाइन आने का जो सफ़र है उसमें ONDC बहुत से बिजनेसेस का, बायर, सेलर्स, कंज्यूमर्स का मदद करेगा।
ओके। हम्म।
आज कार्यक्रम में आके जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत आभार Dheeraj ji. Thank you very much.
Thank you thank you.
Thank you.